नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अभियंता, आप देख रहे हैं Farming india YouTube चैनल। आज हम आपको बताएँगे कि जो हमारे कच्चे सीताफल रहते हैं, इनको देसी तरीके से कैसे पकाया जाए बिना केमिकल के। दोस्तों, हम अपने पेड़ों से जब सीताफल तोड़ते हैं तो वो अधिकतर कच्ची अवस्था में रहते हैं। इनको पकाने के लिए हम एक मटका लेंगे जो बिल्कुल सूखा हुआ होना चाहिए, जिसमें नमी नहीं होनी चाहिए, और गेहूँ का भूसा लेंगे जिसे तूड़ी बोला जाता है। हम इस भूसा को उस मटके के अंदर डाल देंगे और बहुत ज़्यादा मात्रा में यह भूसा उसके मटके के अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से फैला देंगे। और फिर हम उस भूसा को के बीच में एक गड्ढा टाइप का करके उसमें यह सीताफल पकने के लिए रखेंगे। दोस्तों, इसमें आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब आप सीताफल तोड़ें तो उनका पूरा डठुआ तक तोड़ें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सभी सीताफलों में छोटे-छोटे लकड़ी के उस पेड़ के डठुए लगे हुए हैं, तो इससे ये रहता है कि यह ख़राब नहीं होते और आसानी से पक जाते हैं। और जब आप यह तोड़ें, जब यह थोड़ी-थोड़ी पीले हो जाने चाहिए, माने अच्छी तरह से विकसित हो जाने चाहिए। यदि आप छोटी अवस्था में इन्हें तोड़ोगे तो यह सूख जाएँगे और काले होकर ख़राब हो जाएँगे। अपन इन्हें मटके में रखकर और फिर गेहूँ के भूसा इसमें अच्छी तरह से भर देंगे। जब यह गेहूँ का भूसा इसमें अच्छी तरह से भर जाए, इनको हम पूरी तरह से अच्छे से ढक के और गेहूँ के भूसे को दबा दबा के अच्छी तरह से बिल्कुल भर देंगे। दोस्तों, यह सीताफल पकाने का देसी तरीका है। यदि आप बाज़ार से कोई भी फल लेते हो, चाहे वो सीताफल हो या केला या आम, कोई भी हो, वो सारे केमिकल से पके हुए होते हैं जो हमारी सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। इसलिए आप बाज़ार से कच्चे सीताफल लें, आपको आसानी से मिल जाएँगे, या फिर आपके घर पर सीताफल के पेड़ लगे हुए हों, उनसे कच्चे सीताफल तोड़कर और इसे आप पका लें। इससे तीन चार दिन इस मटके में भूसा को अच्छी तरह से दबा दबा के भर देंगे और जब यह मटका पूरी तरह से अच्छे दब दब के भर जाए, फिर हम इस मटके को किसी अच्छी और सेपरेट जगह पर जहां इसे कोई ना छुए वहां रख देंगे और किसी भी लकड़ी के टुकड़े या किसी से भी ढक देंगे।
दोस्तों, अब इसको हम चार पाँच दिन बाद निकालेंगे। यदि आप वह वीडियो देखना चाहते हैं निकालने की तो कमेंट करें, हम आपके लिए वह वीडियो बनाएँगे। और वीडियो को लाइक करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।